तो दोस्तों आज हम आए हैं कल्पना चावला planetarium में, यानी कल्पना चावला तारामंडल। ये जगह kurukshetra में है और कल्पना चावला इंडिया की पहली एस्ट्रोनॉट थी, फीमेल एस्ट्रोनॉट जो स्पेस में गई थी। ये प्लानिटोरियम उन्हीं की स्मृति में हरियाणा सरकार द्वारा kurukshetra में बनाया गया है। तो चलिए आज हम आपको प्लानिटोरियम की सैर करवाते हैं। ये लोकेश और मान्या टिकट चेक करवाते हुए, यहाँ पे टिकट 15 रुपए की है, 15 रुपये पर पर्सन। तो चलिए आपको कल्पना चावला म्यूज़ियम की सैर करवाते हैं, क्योंकि ये कल्पना चावला के नाम पे है तो इसमें सारी चीज़ें स्पेस से रिलेटेड मिलेंगी आपको, सारी जो भी जानकारियाँ हैं। जैसे अभी जो आप मेरे सामने ये देख रहे हैं, इसमें आप अलग अलग प्लैनेट्स पर अपने जो वेट है वो चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप वेइंग मशीन के ऊपर खड़े होके मार्स का बटन दबाएंगे, मार्स का बटन प्रेस करते हैं, तो मार्स पे जो आपका वेट है इस टाइम वो वहाँ पे स्क्रीन पे शो होगा। ऐसे ही अगर आप वीनस का बटन प्रेस करते हैं तो वीनस पे जो आपका वेट है वो आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं लोकेश अपना वेट अलग अलग प्लेनेट पे चेक कर रहे हैं। और जो सामने जो वेइंग स्केल है, मतलब जो जिस पे बटन्स लगे हुए हैं, उस पे जो स्क्रीन दिख रही है उसमें आपको अर्थ पे जो आपका वेट है अभी एक्चुअल वो दिखाई देगा। तो ये एक्टिविटी भी अच्छी है, आपको अगर पता करना है कि आपका अलग अलग प्लैनेट्स पे वेट कितना है तो it will be fun for you. Manya को अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे, वो बहुत ही इंजॉय कर रही है। उसे एक प्ले स्टेशन जैसी फीलिंग आ रही है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे गेम्स है खेलने के लिए। ये जो है आपके सामने ये सूर्य घड़ी है, इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगी। यहाँ पे इस वॉल पे पूरा सोलर सिस्टम बनाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले सन, उसके बाद बाकी के जो प्लैनेट्स हैं वो सीक्वेंस में दिखाए गए हैं, ताकि हमें इसके बारे में थोड़ी और क्लैरिटी मिल जाए। और इनके बारे में कुछ नीचे इंफॉर्मेशन भी दी गई है।
कुछ है नहीं देख। यहाँ पे वर्ल्ड की जो फेमस सिटीज़ है उनके नाम लिखे, उनके टाइम जोन को दर्शाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि वॉल पे क्लॉक्स लगी हुई हैं जिसमें अलग अलग, जिसके नीचे शहरों के नाम दिए हैं सिटीज़ के, उनका टाइम अभी करंट टाइम क्या चल रहा है वहाँ पे वो देखा जा सकता है। जैसे अभी आप देख रहे हैं लंदन और वॉशिंगटन का टाइम इसमें दिखा रहा था, उस टाइम क्या टाइम हो रहा था। यहाँ पे एस्ट्रो क्विज है। अगर किसी को स्पेस के बारे में कोई थोड़ी बहुत नॉलेज है तो उसके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है, हो सकता है। हमने तो गाइस तुक्के से खेला था, हमें इस बार मतलब टॉपिक पे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, बट फिर भी लोकेश ने काफ़ी अच्छा आंसर दिया और लकीली उनको पॉइंट्स मिल गए। तो ये कॉर्नर है जो ये कल्पना चावला को समर्पित है। इसमें उनके कॉलेज से लेके और एस्ट्रोनॉट बनने तक के सफ़र को दिखाया गया है। और यहाँ पे एक छोटी स्क्रीन भी लगी हुई है जिसमें उनसे जुड़े कुछ लोग अपना अनुभव शेयर करते हुए दिखाई देंगे। हमें कल्पना चावला पर गर्व है क्योंकि उन्होंने सभी लड़कियों को आगे बढ़ने की प्रेरणा दी है। अब हम दोस्तों कल्पना चावला म्यूज़ियम से बाहर आ गए हैं और हम उसके म्यूज़ियम के पीछे की तरफ जा रहे हैं, मतलब म्यूज़ियम के आसपास घूम रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक जो कि बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है, यहाँ पे सोलर पैनल्स लगाए गए हैं नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी मतलब एनर्जी सेव करने की ये बहुत अच्छी पहल है। और जैसा कि अब हम पीछे की तरफ आ गए हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर गार्डन बनाया हुआ है और इसमें भी हम आपको दिखाएंगे कि क्या कुछ है। इसमें भी काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ हैं जो आप इंजॉय कर सकते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे एक शो भी होता है तारामंडल, जिसकी टाइमिंग है 11 बजे से 3:30 बजे तक। तो एक एक घंटे का शो होता है, एक बार में एक घंटे में का शो होता है।
जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे चक्रव्यूह बनाया गया है। एक ग्रास की जो है वो बाउंड्री वॉल्स की गई है। तो इससे जैसे महाभारत के टाइम पे चक्रव्यूह बनाया था कौरवों ने अभिमन्यु के लिए, तो उसी तरीके की कुछ रचना करने का प्रयास किया गया है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है अगर आपको भूल भुलैया में जाना पसंद है।
तो गाइज़ ये है सूर्य घड़ी। इस पे जैसे जैसे सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो इसकी छाया से आप टाइम का पता लगा सकते हैं कि। तो गाइज़ ये यहाँ पे एक एक्टिविटी है, तेज़ घूमे। इसमें ये एक चेयर दी हुई है और साइड में वेट्स है, जैसा कि आप देख रहे हैं रेड कलर के। तो जैसे जैसे आप इसको घुमाओगे और वेट को अपने पास लाओगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये तेज़ घूम रही है, और जैसे जैसे आप वेट को अपने पास से दूर करोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप धीरे घूम रहे हो। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो मान्या को हमने चेयर पे बिठा दिया है, उसको झूला झूलना बहुत पसंद है इसलिए वो बहुत ही इंजॉय कर रही है। अभी जो नेक्स्ट आने वाला है वो गाइस, जिसके बारे में मैंने आपको बोला था कि मैं वीडियो के में बाद में बताऊंगी आपको कि ये क्या चीज़ है। तो ये वो चीज़ है, ये है सूर्य घड़ी, जो कि सूर्य की डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग आपको टाइम बताती है। इसमें जो लेफ़्ट साइड में है वो AM है और जो राइट साइड में है वो PM है। तो आपने देखा होगा कि 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 12 AM right में लिखे, लेफ्ट में लिखे हुए हैं, और PM जो है 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 PM जो हमने राइट में लिखे हुए हैं। तो जैसे जैसे सूरज की डायरेक्शन जो चेंज होती रहती है उसके अकॉर्डिंग शेडो जिस भी नंबर पे पड़ती है वो आप टाइम हो रहा होता है उस टाइम। जैसे इसकी शेडो मान लो 6 पे पड़ती है तो उस टाइम 6 AM time होगा। तो ये इस तरीके से काम करती है गाइस। अगर आपको ये चीज़ें इंटरेस्टिंग लगी, आज लकीली धूप नहीं है तो इसलिए अभी टाइम का पता नहीं चल रहा है। आप मान्या को देखिए वो कितना एंजॉय कर रही है। She is very happy today. तो ये देखिए गाइस, कितनी इतनी बड़ी घड़ी आपने कभी नहीं देखी होगी, I hope. <laughs> तो देखिए गाइस, मान्या और लोकेश बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पे ये जो चेयर है इसको आप अगर मतलब जैसे लोकेश डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं ऐसे अगर आप घुमाओगे तो ये मतलब गोल घूमती है, साथ में ये चेयर भी घूमती है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो चेयर भी साइमल्टेनियसली घूम रही है। एंड नेक्स्ट जो है गाइस वो है ग्रेविटी वेल। जैसे कि सूर्य के चारों तरफ मतलब सारे प्लैनेट्स जो है सन के अराउंड घूमते हैं, तो वो ग्रेविटी की वजह से ही घूमते हैं। तो ये तो सभी को पता है, तो ये एक तरीके से डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया गया है इसमें। तो गाइज़ हमें यहाँ पे आके बहुत ही अच्छा लगा। I hope आपको भी अच्छा लगेगा अगर आप यहाँ पे आएंगे। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आप यहाँ पे आते हैं तो आपको हम अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching, bye bye.